हेलो दोस्तों, welcome welcome to my channel Rahaman petsworld में आपका स्वागत है। उम्मीद रखते हैं आप सब अच्छे होंगे और आपके पेट्स भी अच्छे होंगे। तो आज का जो एपिसोड है हमने एक किया है एक टर्टल के रिलेटेड। तो बहुत लोग पेट टर्टल को रखते हैं एज ए पेट, तो मेरे भी एक है, मेरा एक नहीं फाइव है, फाइव टर्टल पेट्स है। तो हम उसको बताएंगे कि कैसे पेट्स का ख्याल रख सकते हैं, कैसे टर्टल का ख्याल रख सकते हैं, वो क्या फूड लेता है, वो कैसे इसका केयर करे। तो ये है आज का एजेंडा दोस्तों, मेरे साथ रहिए और इस वीडियो को तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का एपिसोड। आज जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम आज इंडियन softshell turtle के बारे में बात करेंगे। तो ये जो स्पीसीज़ है ये वाइल्ड स्पीसीज़ है, ये आपको मार्केट में नहीं मिलेगा और ये रखना एज ए पेट, इसका ट्रेडिंग करना भी लीगल है। तो ये सॉफ्ट टेल शटल के पीछे एक छोटा सा कहानी है, तो मैं आपको बताऊंगा। तो एक दिन मैं ऐसे ही, आ, शाम के वक्त घूम रहा था, तो अचानक से एक मैदान के पास में मुझे कुछ हिलते हुए दिखा और वहाँ पे काफ़ी सारे पंछी जैसे चील वगैरह थे। तो मुझे डाउट हुआ, मुझे लगा कि वहाँ पे कुछ हो सकता है। तो जैसे ही मैंने गया तो देखा मुझे ये टर्टल के बच्चे, तो ये एकदम मतलब तुरंत हैच हुए थे। ये बहुत ही छोटे थे बेबीज़, ये तुरंत हैच हुए और ये अपने हैच होने के बाद ये अपने घोंसले से निकल रहे थे। और उसी वक्त में कुछ चील और कौवे आ गए थे इनको करने के लिए। तो मुझसे रहा नहीं गया दोस्तों, तो मैंने इनको रेस्क्यू कर लिया। तो मेरे पास ऐसे छः थे और छः को मैंने रेस्क्यू कर लिया। आप देख रहे हैं, ये जब लाया था मैं, ये बहुत ही छोटा था, बिल्कुल ही छोटा था। अब तो बिल्कुल फिर भी मैंने उसको खिलाया। तो पहले तो मैं भी खुद भी कंफ्यूज था कि इसे क्या खिलाऊं, तरह तरह के खाना ऑफ़र किए, लेकिन ये कुछ दिनों तक बिल्कुल ही नहीं खाएं। फिर धीरे धीरे अब ये मेरे इस घर के माहौल के साथ एडजस्ट कर लिया है और मैंने इसी को रखा है इसी तरह से, ताकि इनको वाइल्ड का फीलिंग आए, जैसे कि वाइल्ड नेचर में ये रहते हैं, थोड़ा कीचड़, थोड़ा पानी, थोड़ा ये सब। और मैं खाने में एक्चुअली ये मैं बता दूं दोस्तों को, ये जो है ये वेज भी है और नॉन वेज भी खाते हैं। मतलब वेज में ये वेजिटेबल्स, पत्ते, साग ये सब खाते हैं, फल वल। और ये छोटे मछली, तो छोटे मछली या छोटे पी कीड़े मकोड़े जो होते हैं उसको भी ये खाते हैं। तो मैं इनको दोनों ही देता हूँ जो भी अवेलेबल रहता है। तो कभी-कभी जब कुछ भी नहीं होता है तो ये मैं उनको मेरे फ़िश का जो दाना होता है पैलेट, वो भी दे देता हूँ, तो उसको ये मज़े से खाते हैं और बहुत ही अच्छा है, हेल्दी है और एक्टिव है, जैसे आप देख रहे हैं इन लोगों को।
तो मैं आपको दिखाऊं, ये काफ़ी थोड़ा सा बड़ा भी हुआ है पहले से। जब मैं लाया था ये काफ़ी छोटा था, अब ये काफ़ी थोड़ा सा बड़ा है, बड़ा हुआ है। तो ये है इनका कहानी। और एक चीज़ बता दूं दोस्तों, ये खाने में जैसे मैंने आपको बताया ये वेज भी होते हैं और नॉन वेज भी। तो ये वेज खाना पसंद करते हैं, तो वेज में मैं उसको तरह तरह के वेजिटेबल्स देता हूँ, तरह तरह के वेजिटेबल्स देता हूँ, साग सब्जी जो भी घर में आता है उसको देता हूँ, तो ये लोग खा लेते हैं। और इसको मैंने मछली का जो दाना होता है, फ़िश का, ऑर्नामेंटल फ़िश का जो दाना होता है वो भी मैं देता हूँ और ये शौक़ से खाते हैं और ये बहुत हेल्दी हैं, थोड़ा सा बड़ा भी हुआ है। तो दोस्तों यही है। आ, मैं इसे और कुछ दिन रखने वाला हूँ, फिर उसके बाद मैं उसको वाइल्ड में छोड़ दूँगा, नेचर में, ताकि ये अपनी लाइफ को अपने तरीके से जी सके। दोस्तों मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करूँगा, जिस किसी के पास भी कोई सॉफ्ट indian softshell turtle है या जो नेचर या वाइल्ड ऐसा ऐसा कोई भी इंडियन स्पीसीज़ है, तो उससे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इसे ज़्यादा काफ़ी दिन तक घर में ना रखें, क्योंकि ये दोस्तों ये जो होता है ये वाइल्ड एनिमल है, इनको नेचर में ये अच्छे से सर्वाइव कर पाते हैं। घर पे या घर के माहौल में या आर्टिफिशियल माहौल में ये उतने अच्छे तरीके से नहीं रहते हैं। या फिर काफ़ी टाइम ऐसा भी होता है कि हम लोगों को पता नहीं होता है कि इन्हें क्या पसंद है, ये क्या खाना खाते हैं, ये कैसे जगह पे रहते हैं। हम बहुत लोग हम में से ऐसा है कि बड़े बड़े एक्वेरियम में इतने इतने पानी में इन्हें रख देते हैं और सोचते हैं कि मछली पालने जैसा ही है softshell turtle. बिल्कुल ऐसा नहीं है दोस्तों। तो मैं आप सभी से बताऊंगा, ये चीज़ रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इन्हें अगर कभी कहीं आपको मिल जाए तो रेस्क्यू के लिए आप इसे रख सकते हैं, कुछ दिनों तक इसका केयर कर सकते हैं, इनका खाना पीना दे सकते हैं। और जैसे ही ये थोड़ा सा ठीक हो जाए, और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसे वाइल्ड में छोड़ दें, वाइल्ड जैसे कि नेचर में छोड़ दें, जैसे कि बड़े तालाब में या कोई रिवर में, या अगर आपके आसपास में कोई बड़ा तालाब है तो आप उसे उसे छोड़ दें ताकि ये वहाँ पे अपने तरीके से रह सके और ये बड़ा भी हो जाए। और नेचर का जो संतुलन है वो रहना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, because nature अगर ये नहीं रहेंगे तो हम नहीं रहेंगे। आज का वीडियो करने का मेरा जो मेन मकसद है वो ये है दोस्तों को मैसेज पहुंचाना, ताकि कोई भी वाइल्ड एनिमल, खासकर इंडियन सॉफ्टटेल या फिर ऐसा टर्टल आप रखते हैं तो आप उसको ज़्यादा दिन तक अपने पास मत रखिए। जैसे ही वो थोड़ा सा बड़ा हो जाए और ये अपना केयर कर सके तो आप इसे छोड़ दें नेचर पे, ताकि ये अपने नेचर में अपने तरीके से खाना ढूंढ सके और बड़ा हो जाए और अपने तरीके से अपने लाइफस्टाइल जी सके।
तो दो आइए दोस्तों, अभी मैं आज का वीडियो जो है यहाँ यहीं पे ख़त्म करता हूँ। उम्मीद रखते हैं दोस्तों कि आप सब अच्छे होंगे और आपके पेट्स भी अच्छे होंगे। चलिए दोस्तों, और ये है आज का वीडियो, तो आज यहीं पे हम ख़त्म करते हैं आज का वीडियो। चलिए बाय, गुड नाइट।